बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यामी की छोटी सी दुनिया में आप सबका स्वागत है। आएँ और यामी की छोटी सी दुनिया में शामिल हो जाएं। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, आज रमज़ान के ग्यारह रोज़े गुज़र चुके हैं और बारहवां रोज़ा है। ये हमारे रब का हम पर कितना बड़ा एहसान अज़ीम है कि हमारे रब ने हमें इतनी बरकतों और रहमतों वाला महीना नसीब फ़रमाया। रमज़ान वो बरकतों वाला महीना है जिसके बारे में सूरह बक़रा में मेरा रब फ़रमाता है कि रमज़ान वो महीना है जिसमें Qu'ran नाज़िल हुआ, जो लोगों के लिए हिदायत है और जिसमें हिदायत के लिए और हक़ व बातिल में फ़र्क करने के लिए निशानियाँ हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, Qu'ran अल्लाह ताला का वो अज़ीम तोहफ़ा है अपने बंदों के लिए जो सारी दुनिया के लिए हिदायत है। और इस Qu'ran के बारे में मेरा रब सूरह फ़ुस्सिलत में फ़रमाता है कि कह दीजिए कि ये Qu'ran ईमान वालों के लिए तो हिदायत और शिफ़ा है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जब रमज़ान का महीना आता है तो आसमान के तमाम दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को ज़ंजीरों में जकड़ दिया जाता है। इसे सही बुखारी ने रवायत किया है। रोज़ेदारों के लिए जन्नत में एक खुसूसी दरवाज़ा बनाया गया है जिसका नाम रयान है। हज़रत सहल बिन साद रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जन्नत का एक दरवाज़ा है जिसका नाम रयान है, जिससे क़यामत के दिन रोज़ेदार गुज़रेंगे। इनके अलावा इस दरवाज़े से कोई नहीं गुज़रेगा। इसे बुखारी और मुस्लिम ने रवायत किया है। इब्न माजा की रवायत है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, रमज़ान की पहली रात से ही शयातीन और सरकश जिन बांध दिए जाते हैं, जहन्नम के सारे दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और इनमें से कोई एक दरवाज़ा भी खुला नहीं रहने दिया जाता और जन्नत के सारे दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, इनमें से कोई एक दरवाज़ा भी बंद नहीं रहने दिया जाता। और एक मुनादी करने वाला फ़रिश्ता ऐलान करता है कि ए भलाई के चाहने वाले आगे बढ़ और देर न कर, ए शर के चाहने वाले रुक जा। और रमज़ान की हर रात अल्लाह ताला लोगों को जहन्नम से आज़ाद करते हैं। तो हमारे रब की हमारे ऊपर कितनी बड़ी नवाजिश है, करम है कि हमारे रब ने हमें ये महीना अता फ़रमाया, ऐसी बरकतों वाला महीना जिसमें हम अपने हर गुनाह को अल्लाह से माफ़ करवा सकते हैं, हम अपनी मग़फ़िरत करवा सकते हैं। जब रमज़ान आता तो सलफ़ सालिहीन का तरीक़ा अमल ये हुआ करता था कि वो बाकी तमाम चीज़ों को छोड़कर रमज़ान में Qu'ran को ज़्यादा तरजीह दिया करते थे। रमज़ानुल मुबारक अल्लाह ताला का ख़ास महीना है जिसमें अल्लाह ने Qu'ran को नाज़िल किया।
Qu'ran से ताल्लुक़ का तकाज़ा ये है कि Qu'ran की तिलावत उसकी हिदायत और तालीमात से गाफ़िल और बेनियाज़ होकर पढ़ने, सुनने और ख़त्म करने कराने को ही काफ़ी न समझ लिया जाए, बल्कि उसे अपनी ज़िंदगी का दस्तूर बनाते हुए तमाम मामलात उसके मुताबिक तय कर लिया जाए। याद रखें कि Qu'ran ही वो वाहिद किताब है जिसमें हमारी अब्दी ज़िंदगी का राज़ छुपा है। ताला ने Qu'ran मजीद में फ़रमाया है कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, तुम पर रोज़े इसी तरह फ़र्ज़ किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहली उम्मतों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी यानी गुनाहों से बचने वाले बनो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी रोज़े का मकसद बयान करते हुए फ़रमाया, रोज़ा गुनाहों से बचने के लिए ढाल है। रोज़ेदार फ़हश बातें और बेहुदा काम ना करे। अगर कोई शख्स गाली गलौच लड़ाई झगड़े पर उतर आए तो सिर्फ इतना कह दे कि मैं रोज़े से हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि एक अराबी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और अर्ज़ किया, मुझे ऐसा अमल बताइए जिसके करने से मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला की इबादत कर, उसके साथ किसी को शरीक न कर, फ़र्ज़ नमाज़ कायम कर, फ़र्ज़ ज़कात अदा कर और रमज़ान मुबारक के रोज़े रख। उसने कहा, अल्लाह की कसम मैं इससे ज़्यादा कुछ ना करूँगा। जब वो आदमी वापस हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे जन्नती आदमी देखना हो वो उसे देख ले। इसे बुखारी ने रवायत किया है। हमारा रब इतनी रहमतों और बरकतों के नज़ूल के बाद हमसे क्या चाहता है? सिर्फ यही ना कि हम तौहीद पर चलें, नमाज़ पढ़ें, रोज़े रखें, ज़कात दें और अगर इस्तिताअत हो तो हज करें। तो हमें अपने रब के बताए हुए रास्ते यानी Qu'ran पर और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों पर अमल करना है और माह रमज़ान की रहमतों और बरकतों से पूरी तरह फैज़याब होना है। आमीन। तो माह रमज़ान से फैज़याब होने के लिए हमें अपने रोज़े की हिफाजत करनी है, यानी फ़हश कामों से बचना है। बिलाशुबा नेकी करना बड़े अज्र व सवाब का बाइस है, लेकिन नेकी करने के साथ साथ बुराई से बचना इससे ज़्यादा अहम मालूम होता है, जिसकी वजाहत मुस्लिम शरीफ की इस हदीस से होती है जिसमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम से दरियाफ़्त फरमाया, जानते हो मुफलिस कौन है? सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने अर्ज़ किया, जिसके पास दरहम व दीनार ना हो वो मुफलिस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत का मुफलिस वो है जो क़यामत के रोज़ नमाज़, रोज़ा और ज़कात जैसे अमाल लेकर आएगा, लेकिन किसी को गाली दी होगी, किसी पर तोहमत लगाई होगी, किसी का माल खाया होगा, किसी को कत्ल किया होगा, चुनांचे इसकी नेकियां मज़लूमों में तकसीम कर दी जाएंगी। अगर नेकियां ख़त्म हो गईं तो मज़लूमों के गुनाह इसके नामा अमाल में डालने शुरू कर दिए जाएंगे, हत्ता कि इसे दोज़ख में डाल दिया जाएगा। इस हदीस पाक से ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं कि बुराइयां ख्वाह छोटी हों या बड़ी, इनसे बचना कितना ज़रूरी है। रमज़ान अल मुबारक का महीना इस लिहाज से बहुत अहमियत का हामिल है कि इसकी गर्ज़ व गायत ही गुनाहों से बचने की तरबियत करना है। इस मकसद के हुसूल के लिए शयातीन को पाबंद सलासल कर दिया जाता है ताकि जो शख्स गुनाहों से रुकना और बचना चाहता हो उसे कोई रुकावट महसूस ना हो। अमर वाक़या यह है कि रहमतों और बरकतों के इस मुक़द्दस महीने में थोड़ी सी कोशिश और इरादा करने से हर आदमी की तबीयत नेकी की तरफ राग़िब और गुनाहों से बचने पर आमादा हो जाती है। बस जिसने महीना भर दिन के औक़ात में तर्क ताम के साथ साथ अल्लाह के हुज़ूर अपने गुज़िश्ता गुनाहों पर एहसास नदामत के साथ तौबा इस्तग़फ़ार की और आइंदा के लिए हर किस्म के गुनाहों से बचने का भरपूर इरादा कर लिया, इसने गोया रोज़ा रोज़ा के मकासद हासिल कर लिए और मैं माह सयाम की बरकतों से भरपूर हिस्सा लिया। रमज़ान मुबारक में किए गए हर नेक अमल का सवाब रब्बुल आलमीन कई गुना बढ़ा देता है, यहाँ तक कि सात सौ गुना तक। रोज़े का अजर बेहिसाब है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ फरमाता है कि इब्ने आदम का हर अमल उसके लिए है सिवाय रोज़े के। रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसका जज़ा दूंगा। रमज़ान की बरकतों से महरूम रहने वाला बेनसीब है। रमज़ान पाने के बावजूद मग़फ़िरत हासिल ना कर सकने वाले के लिए हलाकत है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रमज़ान आया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये महीना जो तुम पर आया है इसमें एक रात ऐसी है जो हज़ार महीनों से बेहतर है। जो शख्स इससे महरूम रहा वो हर भलाई से महरूम रहा। ने इस फरमाया, लैलतुल क़द्र की सआदत से सिर्फ बेनसीब ही महरूम किया जाता है। इससे इब्न माजा ने रवायत किया है। तो हमें किताब सुन्नत की रोशनी में ये पता चलता है कि हमें इस माह मुबारक में हर नेक अमल को ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। हमें ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत करनी है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं मांगनी है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा क़याम करना है और हमें हर बुरे काम से अपने को रोकना है और हर फहश गोई और बदकलामी से बचना है। हमें तरावी पढ़नी है, हमें क़यामुल लैल करना है और क़यामुल लैल में अपने रब से दुआएं करके हमें अपने गुनाहों को बख्शवाना है, हमें जन्नत हासिल करनी है। इंशाअल्लाह हमें जन्नत हासिल करनी है, हमें जहन्नम से निजात पाना है। मेरे रब से मेरी यही दुआ है कि हमारा रब हमें इस रमज़ान में Qu'ran की तिलावत तर्जुमे के साथ पढ़ने की तौफ़ीक़ दे और साथ साथ उनको समझ कर अपनी ज़िंदगी में अमल में लाने की तौफ़ीक़ दें। आमीन या रब्बिल आलमीन।
व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगर आप सबको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन में क्लिक करना ना भूलें और कमेंट के ज़रिए मुझे अपने कीमती मशवरों से नवाजें। खुश रहें, अपना ख्याल रखें। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।